हेलो गाइज, कैसे हैं आप सभी? Welcome आपका हमारे चैनल पर। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें ताकि आने वाली वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिलते रहे। तो गाइज आज हम डिस्कस करने वाले हैं CRSU यूनिवर्सिटी के नोटिस पर, ठीक है। तो दो, इसके अलावा दो नोटिस और आए हैं। ये एक नोटिस आपको सामने दिख, दिख रहा होगा, इसके अलावा दो नोटिस और हैं, उनके बारे में भी डिस्कस करेंगे इनके बाद, ठीक है। तो ये नोटिस देख लेते हैं किस चीज़ का आया है। तो in continuation of notification number, इतने ये नोटिफिकेशन नंबर दिया गया है, ठीक है। तो डेट भी दी गई है। Competent authority has extended the date for depositing the fee on provisional promotion of the student. मतलब फी डिपॉजिट करनी है उनको, जो बच्चे प्रमोट किए गए हैं प्रोविजनली, मतलब नेक्स्ट सेमेस्टर में जो भी इंटरमीडिएट के बच्चे हैं उनको प्रमोट किया गया प्रोविजनली, और उनको अपनी नेक्स्ट सेमेस्टर की या नेक्स्ट ईयर की फ़ीस जमा करवानी है, ठीक है। तो ये कौन से student? Student of the affiliated education college, मतलब बीएड वाले कॉलेज आ गए इसके अंदर, ठीक है। तो वो अपनी नेक्स्ट ईयर की फीस अपनी जमा करवा सकते हैं university to their next semester year during the session twenty twenty two twenty one, ठीक है। तो यहाँ पे डेट क्या रहेंगी, डेट ये दी गई है, विदाउट लेट फीस डेट है इकतीस आठ दो हज़ार बीस, इकतीस आठ दो हज़ार बीस तक आपकी without late fees date date रहेगी। उसके बाद आप पाँच सौ रुपये लेट फीस के साथ आप पंद्रह नौ दो हज़ार बीस तक क्या कर सकते हैं, आप अपनी फ़ीस जमा करवा सकते हैं, ठीक है। तो प्रोविजनली प्रमोट कर दिया गया है, सीधा सीधा पता लग रहा है। प्रोविजनली का मतलब क्या है कि आपके एग्ज़ाम लिए जा सकते हैं या आपको असाइनमेंट, असाइनमेंट बेस पे या आपके प्रैक्टिकल मार्क्स के बेस पे कैसे न कैसे आपका रिजल्ट बनाया जाएगा, जो रिजल्ट पेंडिंग है, बट तब तक आपको प्रोविजनली प्रमोट किया गया है ताकि आप नेक्स्ट सेमेस्टर में या ईयर में आप एडमिशन ले सकें, ठीक है। तो अभी दूसरा हम नोटिस देख लेते हैं क्या है। तो दूसरा नोटिस ये है, तो ये नोटिस भी आपका प्रोविजनली प्रमोट के बेस पे है। ये एफिलेटेड जितने और अदर डिग्री कॉलेजेस हैं, जैसे बीए, बीएससी, बीकॉम कर रहे हैं ना बच्चे अदर कॉलेजेस से CRSU के अंडर, तो उनको भी प्रोविजनली प्रमोट किया गया है, उनको भी अपनी फीस जमा करवानी है नेक्स्ट सेशन के लिए, ठीक है। तो डेट दे रखी है वही पाँच सौ रुपये लेट फीस, ठीक है। तो ये आप नोटिस चेक कर लें, डिस्क्रिप्शन में इसका भी लिंक दे दिया जाएगा, ठीक है। तो उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं अगला नोटिस। तो ये अगला नोटिस है, यहाँ पे क्या कहा गया है ये देख लेते हैं।
इस नोटिस में कहा गया it is inform that the last date for submission of online application form for admission to all courses being run in the university teaching department of this university is extended up to पंद्रह नौ दो हज़ार बीस। पंद्रह सितंबर तक आपकी डेट एक्सटेंड हो गई है। जो रजिस्ट्रेशन यूनिवर्सिटी में चले हुए थे, ठीक है, जैसे ये यूनिवर्सिटी टीचिंग डिपार्टमेंट में जो भी कोर्सेज होते हैं या प्रोग्राम होते हैं M A, M S C, M com, ठीक है, तो इनके लिए दोबारा से क्या हो गया है, डेट एक्सटेंड हो गई है। आप अपना रजिस्ट्रेशन अगर ना करवा पाए हों तो आप अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं पंद्रह सितंबर तक। ओके, तो यही इन्फॉर्मेशन या नोटिस आपके साथ शेयर करने थे। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thanks for watching.